तो वीवर्ज आट में आपको बताऊंगा कि आप अपने आईटून को किस तर अपडेट कर सकते हैं तो अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्क्राइब नहीं किया तो सब्क्राइब बटन के उपर क्लिक करके उसको सब्क्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को दबा कर नोटिफिकेशन आन कर ले तो यह आप देख सकते हैं कि मैंने अपना आईटून को उपन कर लिया है यहाँ पर आप लोगों ने हल्प टैप के उपर क्लिक करके चेक फार आपटेट के उपर क्लिक कर देना है तो जैसा ही आप चेक फार आपटेट के उपर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको विंडो नजर आएगी यहाँ पर आप लोगों ने डाउनलोड आइटून के उपर क्लिक कर देना है तो download iTunes के उपर click करने के बाद यहां पर आपको एक new window नज़र आएगी और यहां पर आप लोगों ने install के उपर click कर देना है यहां पर yes कर दें इसको तो viewers आप लोग देख सकते हैं यह 269 MDT file है जो के download होकी step by step इसके कुछ part यूँ है file है 5 & 6 file है जो इसके download होंगे जैसे यह नीचे आप देख सकते हैं यह 47 MB की file है तो complete इसका setup जो है 269 MB का है तो इसलिए भी मैं इस video को थोड़ा पोज करता हूँ और जैसे ही इसके download complete हो जाएगी मैं आपको दुबारा जान करता हूँ तो अभी आप देख सकते हैं कि मेरे downloading जो है वो almost complete हो चुकी है तब यह download complete होने के बाद iTunes जो है वो installation होना शुरू हो जाएगा तो यह आप देखा भी iTunes जो है उसकी installation शुरू हो चुकी है तो इसकी installation में थोड़ा सा टाइम लगेगा जैसा कि आप computer screen के ओपर देख सकते हैं तो यह आप देख सकते हैं iTunes का icon जो है वो desktop के ओपर आ चुका है तो यह देखे भी अगर आप इसको restart करना चाहते हैं तो yes कर देए अगर आपका restart करने का plan later है तो इसको no कर देए तो मैं इसको no कर देता हूँ क्योंकर मुझे भी restart नहीं करना है तो आप लोग देख सकते हैं कि अभी मैं इसको अपने की बीटो के refresh करता हूँ यह दोबारा update का icon आ रहा है मैं इसको cancel कर देता हूँ उसके बाद आप इसको quiet button के उपर क्लिक करके close कर दें तो अभी मैं अपने iTunes को open करके आपको दिखा देता हूँ तो यह आप लोग देख सकते हैं मेरा iTunes open हो चुका है यह आप लोग ने अगरी को button के उपर क्लिक कर देना है और अभी थोड़े दे में हमारा iTunes जो है वो open होके उसकी screen आपके सामने आ जाएगी तो यहाँ पर आप OK के उपर क्लिक कर दें अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्क्राइब नहीं किया तो सब्क्राइब बटन के उपर क्लिक करके सब्क्राइब कर ले अपना बहुत-बहुत ख्यार रखेगा मुझे इजाज़त देजिए अलाहाफाज